बलिया का विश्णीपूर एरिया यहां देख सकते हैं बक्लित्के परह को लेकर था तरह तरह के बकर यहां देखाए दे रहा है आपको जिले के हर कोले से लोग आए हैं यहां पे सजा हुआ है एक तरीके से माल लिजिए कि बकरों की मंडी क्या रेट है दस तजार गारा अजार बारा अजार जिसा बकरा है सदा बलिया से रामगड से रामगड बहरिया तो थार साल आते हैं नहीं सब यह पूसर घर का है बच्चे इतने दिल का है 14 महिना 15 महिना का बच्चे है सब बहर पर औरत कुली सब पूसी बकरित के पर परवकुले कर है बकरित के परवकुले कर हाँ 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 हो रहा है कि ले चल कर बेच तो दस प्याजाएगा आईये आप है नमस्कार आप है पड़ाम ले लिया बकरा पसंद आ गई है अभी नहीं है क्या नाम है आपका मुहमाद नसीम अच्छा कहां से हैं हम तो बाहरिया से हैं बाहरिया से बाहरिया से इतने बच्चे अब्लब्रव का एडिया है जहाँ बखरो की बजार लगी है बन पसंद तरीके से लोग अब बखरो की घरेदारी कर रहे हैं मौल बाव कर रहे हैं रेट कम है तो रिट कैसे सेठ यह सेट मैं यह तमाम लोग तो यहीं के हैं आज पास की लोग हैं आप लोग बकरा लेने आये क्या अब देखेंगे आप लेने आया है पिल्कुल नहीं परवंदपूर चारे पसंद आया इस बार बकरी की दाम कुछ जादे बड़ोतरी हो गया लगा इसा महांगा हो गया है तो उसके वैसे बकरी के दाम भी महेंगे हो गया लिया था प्रिशले साल मैंने दो जोड़ी लिया था सोलह जार के असपास इस समय वही बकरे का 22 जार दाम बताया जारा है जादा बहुत जादा हो गया जैब डिली करनी पोड़ेगी वक्ता कि अधार बहुत दान्यवाद है रिट स्ट्रेट में लगे ह हैं यहां पर करीब हमें लगता है कि सौ से अधिक यहां बकरे देखाई दे रहे हैं जिनकी खरिदारी हो रही है लोग रेट सेट कर रहे हैं फिर ले जाएंगे बकरी का बकरीत का पर्व जो है मनाएंगे अब तक की खबरों बसतना ही नमस्कुर